गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम लोग उद्देशिका यानी Preamble के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे। और यह टॉपिक है आपका BPSC का main Exam हो या यूपीएससी हो या UPPCS हो या कोई भी main Exam हो, सब्जेक्टिव टाइप का एग्जाम हो या ऑब्जेक्टिव टाइप का एग्जाम हो, इससे भर भर के क्वेश्चन आते ही हैं। तो देखते हैं उद्देशिका यानी भारत का संविधान का जो आईना है यह किसको कहा गया है? उद्देशिका को। या सामान्य तौर पर कहिए कि कोई भी किताब आप देखते हो, खरीदने जाते हो, उसका जो प्रथम पृष्ठ होता है जिसे लिखा रहता है लेखक की कलम, लेखक की कलम से या भूमिका या संपादक की सोच, इस तरह के नाम से उसमें दिया रहता है कि उसमें संपादक ने क्यों एक किताब लिखा है, उसके अनुसार उन्होंने इसमें क्या-क्या बातें कही हैं, उनका मकसद क्या है, आदि सब बातें हम यानी कि उस किताब में क्या-क्या है उसके संक्षिप्त जानकारी हमने उसके प्रथम पृष्ठ से ही मिल जाती है। वही क्या है, तो वही संविधान का जो पुस्तक है, मोटी किताब है, उसका जो प्रथम पृष्ठ है वही उद्देशिका है। इसमें दिया हुआ है कि आप इसको पढ़ लें तो समझ जाइएगा कि संविधान में क्या चीज़ है। तो क्या है, देखिए, हम भारत के लोग, यानी नाम संबोधित किया गया किसके नाम से, तो भारत के लोग, यानी कि नेता या प्रधानमंत्री राष्ट्रपति नहीं कहेंगे, कह रहे हैं कि सब लोग बोल रहा है हम भारत के लोग भारत को कैसा बनाएंगे, एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समानता प्राप्त करने के लिए उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता, भाईचारा बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को एतत् द्वारा संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित, आत्मार्पित करते हैं। यही आपका उद्देश्य क्या है। और इस संविधान में कुछ प्रमुख शब्दों को दिया गया है जो बार-बार एग्जाम में आते हैं। जैसे पहला है, इसमें भारत के लोग को, ये भारत के लोग भारत को क्या बनाएंगे, तो संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न यानी सोवरेन कंट्री, जो अपने आप में स्वतंत्र हो, अपने निर्णय खुद ले सके, कि सबके बंधन से मुक्त हो, समाजवादी हो यानी कि लोगों का कल्याणकारी राज्य हो, समाजवादी का मतलब। पंथ निरपेक्ष यानी इसका कोई सरकार का अपना कोई धर्म नहीं होगा, लेकिन सरकार किसी के धर्म में हस्तक्षेप भी नहीं करेगी, सरकार न्यूट्रल रहेगी, लोकतंत्रात्मक होगी, यानी यह देश डेमोक्रेसी का पालन करेगा और गणराज्य होगा, यानी कि राज रजवाड़े का दिन चला गया, अब कोई भी होगा वह सर्वोच्च व्यक्ति भारत में क्या होगा, तो इलेक्टेड पर्सन होगा, जैसे कि राष्ट्रपति। तो ये कितने हैं, तो एक दो तीन चार पाँच, याद कर लीजिए। इसी तरह से क्रम पूछ देता है। तो सबसे पहले कौन, प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक और लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाया जाएगा। किसको, तो भारत को। कौन बनाएंगे, भारत के लोग बनाएंगे। वहीं समस्त नागरिकों को तीन प्रकार का न्याय मिला है। कौन कौन न्याय, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की बात कही गई है। तो इसी राजनीतिक आर्थिक न्याय को आधार रखकर इस सरकार ने सवर्णों को आरक्षण दे दिया और इसी आर्थिक न्याय के चक्कर में इंदिरा साहनी बाद में सुप्रीम कोर्ट ने आर्थिक आधार पर आरक्षण को रद्द कर दिया था। पर उन्होंने कहा था कि यह न्याय है, यह आरक्षण की बात नहीं है। पता नहीं उन लोगों के दिमाग में क्या रहा हो। आगे देखिए, स्वतंत्रता। स्वतंत्रता भी पांच प्रकार के, कौन कौन, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता है। वहीं प्रतिष्ठा और अवसर, यानी प्रत्येक व्यक्ति का समान माना जाएगा, उनका कोई विशेष अधिकार नहीं होगा और अवसर की समानता है, यानी सबको बराबर मौका उपलब्ध होगा। कोई प्रधानमंत्री है, कोई बड़ा आदमी है, कोई अमीर है, कोई गरीब है, लेकिन सबको न्याय के लिए, वोट लड़ने के लिए, कोई काम करने के लिए सरकार समान अवसर उपलब्ध कराएगी। और व्यक्ति की गरिमा यानी उसका मान मर्यादा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता यानी फ्रेटर्निटी, भाईचारा को विकसित करने की आवश्यकता है, किया जाएगा। और यह दृढ़ संकल्प होकर संविधान पारित कब हुआ, याद कीजिए, यह बार बार क्वेश्चन आता है, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। और संविधान को क्या किया गया, यहाँ देखिए तीन अ से शुरू है, अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। और इस संविधान में यहाँ देखिए कुछ शब्द जो बार बार हैं, यहाँ देखिए पहला, भारत को भारत के लोगों के द्वारा कैसा बनाने का सपना है, तो संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक और गणराज्य बनाएंगे। समाजवाद और पंथ निरपेक्ष शब्द उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था। आगे देखिए, प्रस्तावना में संशोधन केवल अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत ही किया जा सकता है, जिसमें समाजवाद और पंथ निरपेक्ष शब्द प्रस्तावना के प्रथम भाग में तथा छठवें भाग में अखंडता को जोड़ा गया है, यानी तीन शब्द जोड़ा गया था।
संविधान के प्रस्तावना में संशोधन करना इतना आसान नहीं था, क्योंकि इस पर बार बार विवाद होता रहा कि संविधान का प्रस्तावना भाग है या नहीं है। इस बात को ही लेकर 25 सालों तक वाद चलता रहा। सबसे पहले प्रस्तावना विवाद का विषय बना रहा। बेरूबारी वाद, यहाँ देखिए बेरूबारी बनाम भारत सरकार वाद 1960 में, जिसमें क्या माना गया था कि प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है, यह भाग नहीं है तो कैसे सुधार होगा, नहीं होगा। लेकिन केशवानंद भारती बनाम केरल सरकारवाद 1973 में उच्चतम न्यायालय ने यह माना कि प्रस्तावना संविधान का अंग है, अतः इसको संशोधित किया जा सकता है। लेकिन इसी समय मूल भावना का जो फंडामेंट, संविधान का जो मूल भावना है, इसका इन्होंने प्रतिपादन कर दिया और इन्होंने यह नहीं बताया कि संविधान का मूल भावना क्या है, बेसिक स्ट्रक्चर क्या है, वह बार बार इसको इंटरप्रेट करेंगे। प्रस्तावना से संबंधित कुछ प्रमुख वाद हैं, जैसे पहला बेरूबारी बनाम भारत सरकार वाद 1960, इसमें प्रस्तावना को संविधान का भाग नहीं माना जाता है। दूसरा गोलकनाथ भारती वाद उन्नीस सौ सड़सठ में उच्चतम न्यायालय ने माना यदि संविधान की भाषा अस्पष्ट हो तो हम लोग रेफरेंस के लिए संविधान के प्रस्तावना का सहारा ले सकते हैं। केशवानंद भारती वाद उन्नीस सौ तिहत्तर में उच्चतम न्यायालय ने अपने ही निर्णय को बदल दिया और माना कि प्रस्तावना संविधान का भाग है और अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत संशोधन किया जा सकता है, लेकिन ध्यान रखना होगा कि प्रस्तावना में निहित मूल भावना को संशोधित नहीं किया जा सकता, यानी कि उसमें से कोई शब्द को आप काट छाट या हटा नहीं सकते हो, उसमें ऐड कर सकते हो और यह इतना ही ऐड कर सकते हो कि उसका मूल भावना बना रहे। रघुनाथ राव बनाम भारत सरकार उन्नीस सौ तिरानवे बाद में उच्चतम न्यायालय ने माना कि संविधान में उपस्थित संदिग्ध और द्विअर्थी शब्दों के अर्थ को स्पष्ट करने के लिए प्रस्तावना को उपयोगी माना जा सकता है। एस आर बोम्मई वाद उन्नीस सौ चौरानवे में प्रस्तावना को संविधान का अभिन्न अंग माना गया, उसके न्यायिक पुनरावलोकन के लिए प्रस्तावना भी शामिल किया गया, यानी न्यायिक पुनरावलोकन का कॉन्सेप्ट है वह भी प्रस्तावना पर लागू होगा। यानी सरकार अगर बदलती है, उसको सुधार करती है तो कोर्ट न्यायिक पुनरावलोकन करके उसके औचित्य पर सवाल खड़ा कर सकती है। L I C of India उन्नीस सौ पंचानवे बाद में उच्चतम न्यायालय ने फिर से व्यवस्था किया कि संविधान का आंतरिक हिस्सा प्रस्तावना है। आगे देखिए, दूसरा है भारत के लोगों को क्या दीजिएगा, न्याय। तो न्याय में कैसा, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय देने की बात कही गई है। तीसरा, भारत के लोगों को स्वतंत्रता में क्या क्या मिलेगा? तो विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता सुनिश्चित की जाएगी। समता में क्या है? प्रतिष्ठा और अवसर की समता उपलब्ध कराई जाएगी। भारत के लोगों में गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता को बढ़ावा दिया जाएगा। अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित यह छठा शब्द था। और दिनांक भी एक महत्वपूर्ण है कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान लागू कर दिया जाता है। प्रस्तावना का अंग्रेजी में अर्थ होता है Preamble, यानी यह अंग्रेजी से ही लिया गया है क्योंकि मूल रूप से संविधान अंग्रेजी में ही लिखा गया है। समान अर्थ होता है इसका भूमिका या प्रारंभिक परिचय यानी इंट्रोडक्शन। यह सबसे पहले संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान में शामिल किया गया था। भारतीय संविधान का प्रस्तावना विभिन्न देशों के संविधान से लिया गया है, जैसे कि भाषा, तो भाषा ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। संविधान के जानकार प्रस्तावना को संविधान का परिचय पत्र कहकर संबोधित करते हैं। प्रस्तावना के प्रमुख शब्दों के कुछ अर्थ होते हैं, जैसे संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, मतलब भारत अपने आंतरिक और बाह्य मामलों का निर्धारण खुद करेगा और उसके लिए वह पूर्ण स्वतंत्र है। उन्नीस सौ उनचास में भारत ने राष्ट्रमंडल की सदस्यता स्वीकार कर लिया तथा ब्रिटेन को प्रमुख माना। इसका मतलब कि भारत स्वतंत्र नहीं है, प्रभुत्व संपन्न नहीं है, लेकिन इसके संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत को आज तक ब्रिटेन ने कभी भी प्रभावित नहीं किया है और भारत अपने मामले में आज भी पूर्ण स्वतंत्र है। इस प्रकार भारत किसी भी विदेशी भूभाग का अधिग्रहण कर सकता है तथा अन्य देशों के पक्ष में अपने अधिकार को छोड़ सकता है। जैसे बांग्लादेश भारत के बीच में ज़मीन का आदान प्रदान हुआ, ये साबित करता है कि भारत स्वतंत्र है, तभी तो इसने अपना ज़मीन छोड़ दिया। भारत स्वतंत्र है तभी तो भारत का ज़मीन जो चीन और पाकिस्तान कब्जा किए हुए हैं, या भारत कुछ नहीं बोलता। भारत कहीं गुलाम रहता है किसी इंग्लैंड या कोई यूरोपियन कंट्री का, तो वे लोग वहाँ पर हस्तक्षेप करते, लेकिन कोई नहीं करता है। इसके लिए सिर्फ और सिर्फ भारत ही प्रयास करता है, अतः भारत संप्रभुता संपन्न देश है। इस प्रकार भारत पूर्णतः आत्मनिर्भर है किसमें, तो निर्णय लेने के मामले में। दूसरा है समाजवादी। तो समाजवादी शब्द आरंभ में संविधान में नहीं था, इसे बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जोड़ा गया था। भारतीय संविधान एक विचारधारा है, यानी भारतीय संविधान में जो समाजवाद है यह एक विचारधारा है जो लोकतंत्र के माध्यम से साकार किया जाएगा, न कि रूस चीन की तरह साम्यवादी सरकार के द्वारा। यानी भारत में लक्ष्य है समाजवाद, यानी कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना, वह लक्ष्य है, वह माध्यम नहीं है।
पंथ निरपेक्ष, तो भारत के संदर्भ में पंथ निरपेक्ष का अर्थ होता है कि भारत किसी भी धर्म या धार्मिक विचारधारा का पालन नहीं करेगा सरकारी तौर पर, सरकार अर्थात सरकार का कोई पंथ नहीं होगा, जैसे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई पंथ हैं। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि राष्ट्र धर्म के विरुद्ध है, अर्थात सभी नागरिकों को किसी भी धर्म को मानने अर्थात आचरण करने और प्रचार करने का पूर्ण अधिकार है। साथ ही साथ संविधान में धार्मिक आचरण पर किसी भी प्रकार के भेदभाव को वर्जित किया गया है। अर्थात पंथ निरपेक्ष का अर्थ हुआ धर्म के आधार पर भेदभाव का विरोध करना, सभी के प्रति समान भाव रखना। पंथ निरपेक्ष शब्द को भी उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था। लोकतंत्रात्मक यानी प्रजातांत्रिक प्रस्तावना में, लोकतंत्रात्मक मतलब डेमोक्रेसी, प्रस्तावना में प्रजातांत्रिक व्यवस्था की बात कही गई है। प्रजातंत्र का अर्थ होता है कि सारी शक्तियां का केंद्र कौन होगा, तो जनता होगा, जनता ही सार्वभौम है। लोकतंत्र में सारे नागरिकों को अपने शासन में भाग लेने का अधिकार प्राप्त है। लोकतंत्र जनता के द्वारा जनता के लिए जनता का शासन होता है। यह कौन का, यह किनका कथन है, तो यह बहुत ही प्रसिद्ध है अमेरिका के राष्ट्रपति, क्या नाम था उनका, अब्राहम लिंकन, उनका कथन है। लोकतंत्र दो प्रकार का होता है, एक प्रत्यक्ष डायरेक्ट और एक इनडायरेक्ट। भारत जैसे विशाल देश में क्या है, इनडायरेक्ट है। वहीं डायरेक्ट जो छोटे मोटे देश है जहाँ पर डायरेक्ट ही जनता वोट में यानी कि अपना निर्णय देकर शामिल हो सकती है राजनीति में। जैसे इसमें प्रत्यक्ष रूप से जनता राजनीति राजनीतिक एवं प्रशासनिक स्थितियों में भाग लेती है। उदाहरण के लिए स्विट्जरलैंड, इसमें क्या होगा, जनमत संग्रह के द्वारा निर्णय लिया जाएगा। राइट टू रिकॉल यानी जनता अपना अधिकार वापस भी ले सकती है नेताओं से के द्वारा। जनता अपने अधिकारों के उपयोग करके जन जनता प्रतिनिधियों से अधिकार वापस ले लेती है। अप्रत्यक्ष उदाहरण भारत के प्रधानमंत्री का चुनाव, मुख्यमंत्री, राष्ट्रपति आदि का चुनाव। इसमें लोगों के द्वारा प्रतिनिधि का चुनाव किया जाता है और वही सारी प्रतिनिधि शक्तियों का उपयोग जनता की ओर से करता है। इस प्रकार सरकारें चलती हैं और कानून का भी निर्धारण किया जाता है। यह भी दो प्रकार का होता है, यानी जो अप्रत्यक्ष शासन प्रणाली है यह भी दो प्रकार का, एक अध्यक्षीय शासन प्रणाली जैसे कि अमेरिका, यहाँ पर राष्ट्रपति ही सर्वेसर्वा है, राष्ट्रपति का चुनाव डायरेक्ट होता है। दूसरा दूसरा संसदीय प्रणाली जैसे कि भारत, ब्रिटेन, यानी कि यहाँ पर प्रधानमंत्री ही प्रमुख होते हैं और राष्ट्रपति नाम मात्र के हेड होते हैं।
गणराज्य एक ऐसी व्यवस्था जहां राजनीतिक शक्ति एक जगह केंद्रित होने के बजाय जनता में व्याप्त हो, यानी कोई राजा प्रमुख नहीं हो। यह रिपब्लिक की बात हो रही है, सॉरी, इसमें जनता ही सर्वव्यापी है, यानी जनता ही वोट देकर किसी का चुनाव करेगी और कोई विशेषाधिकार प्राप्त वर्ग नहीं होगा, यानी जनता का शासन होगा और जनता का प्रतिनिधि ही सर्वोच्च व्यक्ति होगा, न कि राजा। जैसे कि भारत रिपब्लिक है, यानी यहाँ पर राष्ट्रपति जनता के ही प्रतिनिधि हैं। न्याय ऐसी स्थिति से है जहाँ किसी प्रकार का भेदभाव न हो, सबके लिए उचित व समान न्याय की व्यवस्था हो। प्रस्तावना में तीन प्रकार के न्याय की व्यवस्था की गई है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय। इसकी अवधारणा 1917 के रूसी क्रांति के आधार पर लिया गया है, जहां जाति, वंश, लिंग, मूल वंश आदि के आधार पर भेदभाव न हो और जन्मस्थल, भाषा और रंग के भी आधार पर नहीं हो। समाज में सबको समान अवसर और समान मौका प्राप्त हो, अर्थात वहाँ किसी प्रकार का विशेषाधिकार नहीं होगा। वहाँ पुरुष के साथ साथ महिलाओं, एस सी एस टी को बराबर माना जाएगा और वंचितों के उत्थान के लिए सरकार प्रयास करेगी। यानी जो आरक्षण का कॉन्सेप्ट है वह यहीं से आया है। आर्थिक समानता, आर्थिक आधार पर किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं होगा तथा आर्थिक समानता के लिए सरकारें प्रयास करेंगी। राजनीतिक न्याय, प्रत्येक व्यक्ति को समान मौका होगा, चुनाव में भाग लेने तथा पद धारण करने का समान मौका उपलब्ध होगा। स्वतंत्रता या आज़ादी, तो वह कितना है? तो पांच प्रकार के। कौन कौन? विचार, अभिव्यक्ति, उपासना, विश्वास का सभी नागरिकों को समान रूप से इच्छा के अनुसार अपने धर्म का पालन और विचार व्यक्त करने का अधिकार है। राज्य तब तक उसमें हस्तक्षेप नहीं करेगा जब तक दूसरों की स्वतंत्रता या अधिकार का हनन न हो। जब आप Preamble में जो जो सब देखेंगे, यह आपके मूल कर्तव्य, फंडामेंटल राइट, डीपीएसपी सब में का आधार यही उद्देशिका ही है। हालांकि स्वतंत्रता का अर्थ यह नहीं है कि यह कि कोई भी कुछ भी करने के लिए स्वतंत्र हो। स्वतंत्रता की एक सीमा रखी गई है। प्रस्तावना में जो स्वतंत्रता दिया गया है वह मौलिक अधिकार नहीं है, लेकिन उसका आधार है। हमारी प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समता, समानता, बंधुत्व के आदर्शों को फ्रांस की क्रांति से लिया गया है, जो 18वीं शताब्दी के अंत में चला था। स्वतंत्रता का मतलब समानता और न्याय तथा पद के संबंध में सभी के साथ एक समान व्यवस्था से है। इसके अलावा समाज के किसी भी वर्ग के लिए विशेष अधिकार न दिए जाए, यह भी शामिल है। हमारे संविधान में स्वतंत्रता संबंधित अनुच्छेद 19 से 22 तक वर्णित है, जिसमें स्वतंत्रता का वर्णन किया गया है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना प्रत्येक नागरिकों की को स्थिति और अवसर की समान समता प्रदान करती है तथा इसके साथ साथ समता के तीन आयाम भी शामिल हैं, जैसे कि नागरिक, राजनीतिक और आर्थिक समता है।
यानी यह न्याय है। न्याय क्यों है? क्योंकि समान करना है, बराबर करना है सबको। बंधुता यानी भाईचारा मूल कर्तव्य जो कि अनुच्छेद इक्यावन क में संविधान में शामिल है, इसमें प्रत्येक भारतीय नागरिक का यह कर्तव्य है कि धार्मिक, भाषा, क्षेत्र या वर्ग के आधार पर यह पर समाज में भेदभाव होने की जगह पर सौहार्द तथा आपसी भाईचारा को फैलाए। प्रस्तावना में बंधुता के शब्द को दो भागों में व्यक्त में व्यक्ति की गरिमा तथा देश की एकता तथा अखंडता सुनिश्चित करने के रूप में शामिल किया गया है। इन्हीं कारणों के प्रभाव से अनुच्छेद सत्रह के द्वारा मौलिक अधिकार के रूप में छुआछूत को वर्णित किया गया है। नोट यहाँ देख लीजिए कुछ। प्रस्तावना के शब्दों को लेकर विवाद चलता रहा है, जैसे कि समाजवाद, पंथ निरपेक्ष आदि शब्द मूल प्रस्तावना के भाग नहीं थे, अतः इनको लेकर मतभेद उभरता रहा है और इनको प्रस्तावना से हटा दिया जाए, क्योंकि इनको संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया जब देश में आपातकाल की स्थिति थी, यानी कि यह लोकतंत्र के मूल भावना के खिलाफ है। लेकिन बात उठता है कि ऐसा थोड़े है कि संविधान में पहले नहीं था, पहले भी संविधान में था, इस संविधान के मूल भावना में यह व्याप्त था, लेकिन लिखा हुआ नहीं था। अतः जो इसके खिलाफ विवाद करते हैं वह कारगर विवाद नहीं है। समाजवाद उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक बदलाव के बाद यह शब्द भारत में अप्रासंगिक सा हो गया है, अतः इसे भी हटा देना चाहिए। लेकिन ऐसी बात नहीं है, क्योंकि समाजवाद भारत में लाना नहीं है, समाजवाद भारत में कल्याणकारी राज्य के संदर्भ में लिखा गया है। प्रस्तावना का अर्थ समाज की ऐसी व्यवस्था से है जनता, जहाँ जनता संप्रभु हो, शासन निर्वाचित हो और जनता के प्रति उत्तरदायी हो और शासन की सत्ता जनता के मौलिक अधिकारों से सीमित हो और जनता को अपने विकास को सुनिश्चित समुचित अवसर प्राप्त हो सके, यानी जनता को अपने विकास करने के लिए उचित अवसर प्राप्त हो सके। जबकि वैधानिक रूप से प्रस्तावना न्यायालयों द्वारा लागू नहीं किया जा सकता है। तो वैधानिक रूप से न्यायालय में कौन लागू होता है? सिर्फ और सिर्फ एक फंडामेंटल राइट है। लेकिन यह संविधान के विभिन्न अनुच्छेदों की व्याख्या करने में मुख्य भूमिका निभाता है। कुछ फैक्ट देख लेते हैं। पहला, तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान सभा में जवाहरलाल नेहरू द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया गया था। बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को सर्वमान्य रूप से इसको स्वीकार कर लिया गया। उद्देशिका का विचार संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। एन ए पालकीवाला ने प्रस्तावना को संविधान का परिचय पत्र कहा था। संविधान के अधिकार का स्रोत है कौन? तो भारत की जनता। प्रकृति कैसी है? तो भारत को संप्रभु, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतांत्रिक व गणराज्य बनाना है, गणतांत्रिक। इसका उद्देश्य तो न्याय, स्वतंत्रता, समता व बंधुत्व है। न्याय सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय जो रूस की क्रांति से प्रेरित है। स्वतंत्रता विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, उपासना और धर्म की स्वतंत्रता है। समता प्रतिष्ठा और अवसर की समता है।
स्वतंत्रता, समता और बंधुत्व के आदर्शों को फ्रांस की क्रांति से लिया गया है। बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर में तीन शब्द समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता को जोड़ा गया था। अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर का कथन था कि संविधान की प्रस्तावना हमारे दीर्घकालीन सपनों का विचार है। के एम मुंशी ने कहा था कि प्रस्तावना हमारी संप्रभु लोकतांत्रिक गणराज्य का भविष्यफल है। पंडित ठाकुर दास भार्गव के अनुसार प्रस्तावना संविधान की आत्मा, कुंजी और आभूषण है। तो हम आशा करते हैं कि प्रस्तावना के बारे में हमने लगभग सब कुछ बता दिया। अगर आपको इससे भी अधिक जानना हो तो आप इस पर घंटों बहस कर सकते हो, लेकिन कुछ जो आवश्यक है, जो हमको इतना जानना चाहिए, उसके लिए यह काफ़ी है। तो आशा करते हैं कि यह प्रयास अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।